हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप? आज मैं लाया हूँ एक नई वीडियो जिसमें हम जानेंगे कि आपको टेरेस गार्डन में कौन से फ्रूटिंग प्लांट लगाने चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला प्लांट है चीकू का प्लांट। ये हमारे चीकू का प्लांट सबसे पुराना प्लांट है ये टेरेस पे। इसको हमने लगभग सात साल पहले लगाया हुआ था और मेरी टेरेस गार्डनिंग की शुरुआत भी इसी से हुई थी। आप देख सकते हैं ये प्लांट कितना हेल्दी है और कितना बुशी है, क्योंकि इसकी समय समय पे मैं इसकी प्रूनिंग करता हूँ। इसकी सॉइल मिक्सचर सैंड, कोकोपीट और गार्डन सॉइल है और खाद इसमें मैं हर महीने देते जाता हूँ, जैसे कि गोबर की खाद या आप वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं, लेकिन मैं गोबर की खाद आपको ज़्यादा प्रीफर करूँगा लेने के लिए। तो आपका पहला प्लांट है ये चीकू का प्लांट। तो आप लगाइए चीकू का प्लांट अपनी टेरेस पे, ये बहुत ही अच्छा रहता है और ये चीकू तो हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता ही है। तो आप भी लगाइए चीकू का प्लांट अपनी टेरेस पे। हमारा दूसरा प्लांट ये है कागज़ी नींबू। ये कोई भी नींबू आप लगा सकते हैं, लेकिन कागज़ी नींबू एक ऐसा नींबू होता है कि इसमें हर साल फ्रूटिंग और फ्लावरिंग होती रहती है। ये मैंने तीन प्लांट लगाए हुए हैं और इसको मैंने टब में लगाया हुआ है। आप देख सकते हैं ये कुछ ज़्यादा ही घना हुआ है और इसमें फ्रूटिंग इस समय बहुत ही हैवी है। ये समय बहुत ही अच्छा होता है नींबू को लगाने का, क्योंकि नींबू हमारे घरों में डेली यूज़ होता है। तो आप इसको लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी अच्छी और कितने हेल्दी नींबू फले हुए हैं और फ्लावरिंग भी हो रही है और फ्रूटिंग भी हो रही है। तो आप भी लगाइए ये नींबू का प्लांट। नींबू का प्लांट लगाने के लिए आप क्या करें, या तो एयर लेयरिंग प्लांट ले सकते हैं या तो ग्राफ्टेड प्लांट ले सकते हैं। सीड से लगाया हुआ प्लांट चार से पाँच साल का समय लेगा। तो पॉट में अगर आपको लगाना है तो आप एयर लेयरिंग या ग्राफ्टेड प्लांट को चूज़ करिए। सॉइल मिक्सचर जैसे होता है, गार्डन सॉइल, सैंडी सॉइल, और आप उसमें कंपोस्ट ऐड कर दीजिए। तो आप लगाइए कागज़ी नींबू। तीसरा प्लांट है हमारी शाही तूत का। ये शाही तूत का प्लांट मैंने एक साल पहले लगाया हुआ था और ये हमारा ग्राफ्टेड प्लांट है। ग्राफ्टेड प्लांट होने की वजह से ये इस साल फ्रूटिंग पे आ गया है। आप देख लीजिए इस पे हर एक एक नोट पे साइड ब्रांच में इसके फ्रूटिंग हुई है, क्योंकि मैंने इसको प्रून किया था तो ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ और फ्लावरिंग पे आ चुका है। इसके हर एक एक ब्रांचेस में, हर एक एक नोड के पास बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग हुई है। आप इसको अपने गार्डन में लगाइए और ये आपको बहुत ही बंचेस में फ्लावर और फ्रूटिंग देगा। और इसके फ्लावर, यही इसके फ्लावर हैं और फिर ये बाद में ये आपके फ्रूट में कन्वर्ट हो जाएंगे।
चौथा प्लांट है हमारा ये चेरी का प्लांट। आप देख सकते हैं इस चेरी के प्लांट में इस समय फ्लावरिंग है। फ्लावर तो है और फ्रूट में भी जल्दी ये कन्वर्ट हो जाएँगे। ये मेरा चेरी का प्लांट ऐसी वैरायटी का है कि हार्श क्लाइमेट भी, जैसे कि गर्मी, इसको सह सकता है। ये मेरा चेरी का प्लांट बहुत ही हेल्दी और बुशी है और इसको मैंने छोटे से पॉट में लगाया हुआ है। ये मेरा प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से फ्लावरिंग पिछले साल भी किया था और इस समय भी फ्रूटिंग पे आ रहा है। आप देखिए इसमें फ्लावरिंग ऐसे बनती हैं और ये बाद में यही फ्लावर यहाँ से फ्रूट में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो आप भी लगाइए अपने टेरेस पे चेरी का प्लांट और आप भी देखेंगे इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा होता है। जब चेरी के प्लांट इसमें फ्रूट में कन्वर्ट हो जाते हैं तो चेरी जब इस पे लगती है ये बहुत ही अच्छी होती है। रेड रेड चेरी आपकी आँखों को एकदम बहुत ही अच्छी ताज़ा फील करवाएँगे और आप जब इसे देखेंगे तो इसको तोड़ने का मन ही नहीं करेगा। इसका स्वाद खट्टे और मीठे में होता है। बहुत ही ज़्यादा प्यारा है ये चेरी का प्लांट, आप भी लगाइए। पांचवा प्लांट है ये गुआवा का। ये मिनिएचर वैरायटी है। मिनिएचर वैरायटी में बहुत ही हैवी फ्रूटिंग होती है। मैंने कई तरह के गुआवा लगाए हुए हैं, जैसे कि ये इलाहाबादी गुआवा है और इसमें भी इस समय फ्रूटिंग हुई ही है। और मैंने भी बहुत वैरायटी का लगाया हुआ है, जैसे कि एक यहाँ पर है। गुआवा का प्लांट बहुत ही अच्छा रहता है। ये आपके गार्डन में एक ग्रीनरी देता है और इसको मैंने बड़े कंटेनर में लगाया हो तो ये बहुत ही अच्छा डेवलप्ड हुआ है। आप भी लगाइए गुआवा का प्लांट, ये बहुत ही अच्छा होता है। जैसे इसकी वेल ड्रेन सॉइल होनी चाहिए और ज़्यादा ही अच्छा ये फ्रूट देता है। तो आप भी लगाइए गुआवा का प्लांट। ये हमारा छठवां प्लांट है अंगूर का। ये अंगूर का प्लांट मैंने एक कंटेनर में लगाया हुआ है और ये बहुत ही लंबी बेल हो चुकी है। आप देखिए, और इसमें फ्रूटिंग भी आए हुए हैं। आप देखिए, इसको मैंने इस कंटेनर में लगाया हुआ है और ये बहुत ही अच्छा ग्रो हुआ है और इसमें फ्रूटिंग हुई है। ये बर्ड फ्रूट खा जा रहे हैं तो मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया ताकि बर्ड इसे खा लें। ये फ्रूट बहुत ही अच्छा लगता है इसका, जब इसको तोड़ने का मन ही नहीं करता है। और आप जब इसको लगाएँगे तो ये बहुत ही अच्छा क्रीपर की तरह और इसकी लीव्स भी बहुत ही प्यारी उगती हैं। आप इसको लगाइए अपने गार्डन में और इसके फलों का फ़ायदा उठाइए। इसके बाद आता है हमारा ये एप्पल बेर का प्लांट। ये एप्पल बेर का प्लांट लगभग हमारा तीन साल पुराना प्लांट है। ये बहुत ही अच्छा फ्रूटिंग करता है। इसके हर एक एक नॉड में बहुत ही अच्छी बंचेज़ में फ्रूटिंग और फ्लावरिंग होती है। इस समय अभी ये फ्रूटिंग पे नहीं है, फ्लावर तो आ रहे हैं इस पर जल्द ही फ्रूट में कन्वर्ट हो जाएँगे। तो एप्पल बेर का प्लांट ऐसा प्लांट है जिसको वाटर जब टॉप सॉइल इसकी ड्राई हो जाए तभी देना चाहिए, वरना इसके फ्लावर भी ड्रॉप होंगे और फ्रूट में कन्वर्ट ना होंगे। तो आप एप्पल बेर अपने टेरेस गार्डनिंग पे लगा सकते हैं और इसको लगाने के लिए आप ज़्यादा बड़े पॉट का इस्तेमाल करिएगा।
इसके बाद आता है हमारा ये शरीफे का प्लांट। आप शरीफे का भी प्लांट लगा सकते हैं। इसको मैंने अभी जल्द ही लगाया है तो अभी ये अपने आप को स्टेबल कर रहा है। आप भी इस समय इसको लगा सकते हैं और आपकी छत पे ये बहुत ही अच्छा फ्रूटिंग देगा। अभी मैंने इसको लगाया है, चलिए देखते हैं इसमें फ्रूटिंग कैसी होती है। तो आप भी लगाइए, हमारे साथ बने रहिए और इसकी हम डेली अपडेट आपको देते रहेंगे। आप चाहेंगे तो ये पपीते का भी प्लांट अपने टेरेस पे लगा सकते हैं। अभी मैंने इसको जल्द ही लगाया हुआ है तो मैं भी ट्राई कर रहा हूँ, आप भी ट्राई करिए। पपीते का प्लांट बहुत ही बड़े कंटेनर में लगता है, इसको मैंने बड़े कंटेनर में लगाया हुआ है। तो ये अभी ग्रो कर रहा है, आगे की अपडेट मैं आपको देते रहूँगा। आप भी लगाइए अपने टेरेस पे पपीते का प्लांट। बनाना का प्लांट बहुत ही अच्छा प्लांट होता है, ये आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। इसके लिए आपको बड़ी कंटेनर लेना पड़ेगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये बीच में हमारा पहले एक मदर प्लांट था जो फ्लावरिंग और फ्रूटिंग करने के बाद हमने इसको हटा दिया और साइड से दो पब ऐसे बाहर आ गए। तो आप एक बार लगाएँगे बनाना प्लांट को तो आपके गार्डन में ये सालों साल बने रहेंगे। तो बनाना का प्लांट बहुत ही अच्छा प्लांट होता है, ये ग्रीनरी में बहुत अच्छा हेल्प करता है। तो आप इसको अपने टेरेस गार्डन में लगाइए और इसके फ्लावर और प्लांट और फ्रूट का आनंद उठाइए। तो ये रहा हमारा आज का अपडेट। आपको कैसी लगी वीडियो? अगर वीडियो पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसी वीडियो जानने के लिए बेल आइकन को क्लिक करिए ताकि रोज़ हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे।